आज हम बात करने वाले हैं ranitidine के बारे में। Ranitidine क्या है और इसके क्या यूज़ है और इसके कौन कौन से ब्रांड आते हैं, इसके बारे में डिटेल में देखेंगे। Ranitidine एक एच टू रिसेप्टर एंटागोनिस्ट है। ये stomach में जो acid बन जाता है, stomach के लाइनिंग में जो acid प्रोड्यूस होता है, उसको यह कम करने में मदद करता है। ये एक एंटी अल्सर ड्रग है। एंटी अल्सर के एच टू रिसेप्टर एंटागोनिस्ट के ग्रुप का एक ड्रग है जिसका नाम है ranitidine. ये एच टू रिसेप्टर में इसके अलावा दो और ड्रग आते हैं जिसका नाम है सेमिटिडिन और फेमोटिडिन। तो ये जो ranitidine है, ranitidine सेमिटिडिन से ज़्यादा काम करता है, उससे पाँच गुना ज़्यादा ये काम करता है। तो इसके लिए ये बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है और बहुत ज़्यादा ये अलग अलग ब्रांड से आते हैं और बहुत से लोग इसको यूज़ भी करते हैं। ये ड्रग अलग अलग ब्रांड नेम से आते हैं, जिसमें जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर ब्रांड नेम है वो है rantac 150 mg और 300 mg। इसके अलावा ये aciloc के ब्रांड नेम से आते हैं, वो भी बहुत पॉपुलर है, aciloc 150 mg और 300 mg के नाम से। अब देखते हैं कि इसके यूज़ कहाँ कहाँ होते हैं। तो इसका इस्तेमाल पेट में जो गैस बनता है उसमें उसको कम करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा पेप्टिक अल्सर में किया जाता है, stomach के अंदर लाइनिंग बन जाती है तो उसको कम करने के लिए भी इस ranitidine का इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा heartburn में करते हैं और इनडाइजेशन में इसका यूज़ करते हैं। किसी को खट्टी डकार वगैरह आती है तो उस कंडीशन में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर ये किसी को गैस की वजह से पेट में दर्द हो रहा तो उस कंडीशन में भी ये टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। ये जो acid प्रोड्यूस हुआ रहता है उसको ये कम कर देता है, जिसकी वजह से पेन से रिलीफ मिल जाती है, दर्द कम होता है। तो दर्द में भी, पेट में जो दर्द होता है उसमें भी aciloc का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें ranitidine होता है। इसका डोज देखते हैं तो aciloc का या ranitidine का 150 मिलीग्राम 12 घंटे के लिए इफेक्टिव रहेगा। उसके बाद आप डोज को रिपीट कर सकते हैं, यानी 24 घंटे में ये 300 मिलीग्राम आप दे सकते हैं। या तो 300 में aciloc का 300 mg वाला ले रहे हैं तो दिन में एक डोज दे सकते हैं। इसके अलावा अगर जो 150 mg वाला ले रहे हैं तो दिन में दो टाइम करके वो दे सकते हैं। ये ranitidine ड्रग प्रेगनेंसी में और ब्रेस्ट फीडिंग में सेफ माना जाता है। इसके अलावा अगर आपको किडनी और लीवर डिसीज है तो इस कंडीशन में आप अपने डॉक्टर को बता के ये मेडिसिन यूज़ करें। अब इसके कुछ एडवर्स इफेक्ट देखते हैं। तो एडवर्स इफेक्ट में आपको नोसिया हो सकता है, इसके अलावा वॉमिटिंग हो सकता है, इसके अलावा डायरिया हो सकता है और थकान महसूस हो सकती है और स्किन में रैशेस वगैरह आ सकते हैं।